देखिए, भ्रांति भटकाव के अलावा हमें कुछ नहीं देगी। साधक को भ्रांति से बाहर निकलना चाहिए और भ्रांति से बाहर निकलने का रास्ता है स्वाध्याय, और दूसरा है रास्ता ये कि हम अनुभव वृद्ध गुरु के वचन पर विश्वास करें, जिससे कि वो हमें उदारतापूर्वक प्रसन्न मन से कुछ अपने वो सूत्र दे दे जिस जो उसकी सफलता का आधार रहे हैं। ऐसा इसलिए होता है कि उन्होंने जो ट्रायल एंड एरर यानी अनुभव किए, कुछ गलतियाँ हुई, फिर कुछ नए परिणाम निकले, तो उनके पास जो एसेंस है, कहते हैं ना कि नवनीत है जीवन का, तो वो प्रसन्नता से हमको मिल सकता है, उनकी प्रसन्नता से, उसको ज़बरदस्ती नहीं लिया जा सकता। भ्रांतिवश हम भटकते रहते हैं कि फलां ने तो ये कहा था, वहाँ हमने ऐसा सुना था, और हम वहाँ जिम में जाते हैं तो वो तो ऐसा बताते हैं। तो इतना विवेक हमारे पास होना चाहिए कि हम हित और अनहित को पहचानें। जैसे मैं आपको कहता हूँ कि माता-पिता की बात पर आंख मूंद के विश्वास करना चाहिए, गुरु की बात पर आंख मूंद के विश्वास करना चाहिए, क्योंकि उनको आपसे कुछ नहीं चाहिए। जिन्हें आपसे कुछ चाहिए वो आपको खुश करने के लिए जाएं, जिएंगे, आपको खुश देखने के लिए नहीं। खुश करने में आपको क्षणिक आनंद तो मिल सकता है, लेकिन उसके परिणाम बाद में दिक्कत तलब होते हैं। तो ऐसी ही स्थिति जिम में है। साधक पूछते हैं कि जी अब वहाँ mokshayatan में हम जाते हैं, जिम्नेजियम में तो गुरुजी तो बिल्कुल फूड सप्लीमेंट वगैरह नहीं खाने देते हैं, प्रोटीन्स अलग से वहाँ वहाँ कुछ नहीं मिलता है, वहाँ तो सिर्फ या तो उपदेश मिलता है या डांट मिलती है या शिक्षा के कुछ सूत्र मिल जाते हैं। तो मैं समझता हूँ इतना तो पर्याप्त समझना चाहिए। व्यापार तो किसी को भी, पैसा किसी को बुरा नहीं लगता, लोक में रहते हुए मुझे भी बुरा नहीं लगता, क्योंकि पता है कि पैसे की भी यात्रा थोड़ी दूर तक हमारे साथ चलती है। लेकिन जब हम अनुभूति के स्तर पर आते हैं तो फिर जो पैसे की यात्रा है पीछे रह जाती है। तो गुरु शिष्य का हित सोचे और उसको बताए कि भाई इसमें तेरा लाभ है, और फिर आजमाओ और देख लो। भाई जब उदाहरण सामने हैं कि एक व्यक्ति साधारण भोजन में स्वस्थ, हष्ट-पुष्ट, स्फूर्तिला रह सकता है, तो आप क्यों नहीं रह सकते? हाँ, ये तो ज़रूर है कि थोड़ा धैर्य चाहिए और विश्वास चाहिए।
आपको भ्रांति ये है कि क्या साधारण भोजन करके हमें वैसी जो जिम वाली बॉडी है, अब जिम वाली बॉडी किसे कहते हैं मैं तो ये समझ नहीं पाता हूँ। तो बॉडी का तो ये है कि सुदर्शन शरीर होना चाहिए, हष्ट-पुष्ट होना चाहिए, ऊर्जावान होना चाहिए, स्फूर्तिला होना चाहिए, कार्यक्षमता का कोई अभाव नहीं होना चाहिए और उसके अंदर लॉन्गिविटी यानी दीर्घ आयु होने के लक्षण होने चाहिए। तो इसको हम कहेंगे स्वस्थ शरीर। तो जिम बॉडी आप उसको कह देते हैं कि जिसमें आप बेहिसाब शरीर को फैला करके बना लेते हैं और वो सब, मैं इस समय ऐसे बैठा हूँ तो जब हम अपना साधारण बॉडी बिल्डर्स भी जब कपड़ों में से बाहर निकलते हैं और वो मांसपेशियों का डेमोन्स्ट्रेशन आपको देते हैं, मसल्स का कंट्रोल दिखाते हैं, तब आपको पता चलता है कि वो हम देखने में तो ऐसा लग रहा था लेकिन इसका शरीर तो बहुत अच्छा बना हुआ है। सुदर्शन शरीर होना अच्छी बात है, लेकिन केवल सुदर्शन मांसपेशियों तक नहीं होता। जो हमारा स्वास्थ्य है वो हमारी आंखों से झलकता है, फिर थोड़ा सा और ढंग से देखें तो वो हमारे चेहरे पर झलकता है, उसके बाद फिर हमारे वो कार्यों में झलकता है, क्योंकि कार्यों के बाद संपर्क में बाद में आएंगे आप। तो ऐसे ये मान करके चलें कि जो पंचतत्वों से, क्योंकि ये पूरा जगत बना हुआ है, जगत का आधार ही पंचतत्व हैं और इसी आधार पर हम यत ब्रह्मांडे तत्पिंडे कह देते हैं कि ये पिंड भी वैसा ही है, ये भी पंचतत्वों से बना हुआ है। तो जो पंचतत्वों के संयुक्त से, संयोग से जो रस, फल, औषध, अन्न, पल्सेस, दालें वो बनती हैं, वो सब हमारे लिए पौष्टिक हैं। विवेक ये होना चाहिए कि हम उनमें से फूड सिलेक्शन अपना ठीक से करना सीख लें। इसके लिए बहुत से मत हैं और ख़ास तौर से जो रामानुजाचार्य जी की आहार संहिता है, उन्होंने ये कहा कि केवल जो खाने वाला भोजन है उसको ही भोजन नहीं माना जाना चाहिए और उसके अंदर भी बहुत सारा एक्सपर्टीज़ है कि उसमें जाति दोष, आश्रय दोष, निमित्त दोष, ये सब हैं जिनका चिंतन करते हुए हमें अपना फूड सिलेक्शन करना चाहिए। तो फूड के अंदर जो कंटेंट्स हैं, किसमें प्रोटीन अधिक है, किसमें मिनरल्स अधिक हैं, किसमें विटामिन्स अधिक हैं, तो उनका हम विचार करके जब भोजन करेंगे तो हमारा एक संतुलित आहार होगा। असंतुलित आहार लेना, भले ही वो पौष्टिक आहार हो, वो हमें दूरगामी परिणाम नेगेटिव ही देगा, नुकसान ही देगा।
कितना अधिक प्रोटीन हमको बादाम में मिलता है, 52% प्रोटीन, इतना तो किसी मांस में भी नहीं मिलता आपको। पता नहीं क्यों लोग कह देते हैं कि मांसाहार, मांस के बिना जो है आपको प्रोटीन नहीं मिल सकता। ये मूर्खता है, नादानी है, अज्ञानता है। हम जिस देश में, जिस काल में, जिस परिस्थिति में जी रहे हैं, उस देश काल परिस्थिति के जो उपज है वहीं से हमको सर्वोत्तम अन्न मिलना होता है, वहीं से हमको सर्वोत्तम भोजन मिलना होता है। जिन स्थानों पर ये अन्न फल आदि नहीं होते हैं, वहाँ पर फिर आदमी को जो, जिसको आप मांसाहार कह देते हैं, मतलब उसके ऊपर निर्भर करना रहता होगा, उससे मैं परिचित नहीं हूँ, लेकिन ये जानता हूँ अच्छी तरह से और उसको अपने जीवन में अपना करके देखा है कि हम शुद्ध शाकाहार से हम अधिक स्फूर्ति, अधिक शक्ति, अधिक विकास, अधिक संतुलन और अधिक स्टेमिना यानी कार्य को लंबे समय तक करने की सामर्थ्य वो विकसित कर सकते हैं और उसमें संतुलित आहार हमको मिलता है। तो जैसे मैंने बताया कि चने के अंदर, बादाम के अंदर, सोयाबीन के अंदर, दालों के अंदर आपको प्रचुर मात्रा में प्रोटीन मिलता है। खाइए कितना खाना चाहते हैं, आपको उसका आपके शरीर के ऊपर प्रभाव भी दिखाई देगा और वो आपका फ्रेंडली, ना इको फ्रेंडली कोई चीज़ होती है, तो ऐसे वो नेचुरल फ्रेंडली आपके साथ में है और आपके लिए हमेशा फेवरेबल होगा। तो ऐसे ही अगर आपको आयरन कंटेंट जो है उसकी कमी दिखाई दे रही है, आप इनेमिक बता रहे हैं डॉक्टर आपको, तो उस समय में आप जो कृत्रिम आयरन है वो लेकर के उतना फ़ायदा नहीं उठा सकते जितना आप आयरन रिच फूड आप लेकर के फ़ायदा उठा सकते हैं, जिससे कि आपका रक्त जो है वो बढ़ेगा शरीर में। जब रक्त बढ़ेगा तो स्वाभाविक है कि आपके अंदर जो है खूबसूरती बढ़ेगी। तो उसमें आपको शलगम का प्रयोग करें, उसमें आप गाजर का प्रयोग करें, उसमें आप अमरूद का प्रयोग करें, पालक का प्रयोग करें। जितनी ग्रीन लीव्स हैं वो उसके अंदर आयरन कंटेंट बहुत अच्छा मिलता है। अभी सर्दी शुरू होने वाली है, मतलब भोजन भी आप देखो ना, जो आपको आर्टिफिशियल प्रोटीन मिलता है या आर्टिफिशियल फूड कंटेंट्स आप लेते हैं वो तो टिंड है, हर मौसम में आपको वही खाना है। लेकिन माँ जो है ना हमारी, वो हमें सही समय पे क्या देना है वो देगी। अभी सर्दी का मौसम शुरू होने वाला है, तो इसमें कितना रिच हम कैल्शियम, कितना रिच आयरन हम लेना चाहते हैं तो हमको मिलेगा प्रकृति के माध्यम से। मैंने कहा कि आयरन हमें सलगम से मिलेगा, हमको जो है आंवला से मिलेगा, हमको अमरूद से मिलेगा, तो इस मौसम में मिलेगा। और फिर जब ये मौसम बदल जाएगा, इसी समय में हमें सारी ग्री लीफी जो वेजिटेबल्स हैं, मतलब वो हमको ज़्यादा मिलेंगी, तो उनसे हमको बहुत रिच कंटेंट आयरन का मिलता है। तो इसी तरह से आप विचार कर सकते हैं, जो जिसको आप बोलते हैं कि कार्बोहाइड्रेट आपको अधिक चाहिए, तो आपको विटामिन्स में आप देखें कि आपको पता चला कि नेत्र ज्योति आपकी अच्छी होनी चाहिए, तो हम क्या चीज़ लें, उसमें हम कैसे शतावर का प्रयोग करें, कैसे हम गाजर के रस का प्रयोग करें, या कैसे गाजर के आहार का प्रयोग करें, जो कि इस मौसम में ही हमको मिलेगा आगे आते आते। तो इसका हम फूड सिलेक्शन करते समय ध्यान करें कि जो मौसम के फल, मौसम के अन्न, मौसम, अब देखिए ना, बहुत से लोग ऐसे होंगे आप में से जिन्होंने कभी बाजरा खा करके नहीं देखा, उन्होंने ज्वार खा करके नहीं देखा, उन्होंने धान की रोटी खा करके नहीं देखी, उन्होंने जो मिस्सा आटा जिसको हम कह सकते हैं कि गोचनी का आटा, गेहूँ गेहूँ और चने का, जौ का मिला हुआ आटा, वो नहीं खाया होगा। हाँ, अब क्योंकि आयुर्वेद की चर्चा काफ़ी होने लगी है, योग की चर्चा काफ़ी होने लगी है, तो आप इसमें इंटरेस्टेड ज़रूर हुए हैं और बहुत पैसा ज़्यादा खर्च करके आप इस तरह का आटा, इस तरह की चीज़ें खरीदने लगे हैं। लेकिन अगर हमें गर्मी में सत्तू की ज़रूरत थी, तो अब सर्दी में हमें जो है मतलब मक्की का, बाजरा का जो अन्न है, मतलब उसका सेवन करने का मौका मिलना चाहिए। उससे हम ज़्यादा पौष्टिक आहार ले पाएंगे, मौसम के साथ आप एकोमोडेट कर पाएंगे, अपनी शक्ति को भी आप बढ़ा पाएंगे। और बजरा तो वो अन्न है कि वो वज्र की तरह से आपको मजबूत बना देता है। तो उसका खिचड़ी भी खाते हैं, उसकी खीर खाते हैं, यानी ये एक ऐसा विषय है जिसमें हम निरंतर चर्चा कर सकते हैं। लेकिन इतना तो मान लीजिएगा कि जो आपको मेडिसिन के रूप में, मेडिसिन तो मेडिसिन है, पिल्स पिल्स हैं, इंजेक्शन्स इंजेक्शन्स हैं, उनके द्वारा आहार आपको नहीं मिल सकता है। उनके लिए उनका जो उपयोगिता है वो स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, वो आप ले लीजिए, आपको क्षणिक फ़ायदा हो सकता है कुछ, लेकिन उसके अंदर स्थायित्व तो नहीं होगा, टिकाऊपन नहीं होगा। तो मौसम के हिसाब से, देश काल परिस्थिति के हिसाब से, अपनी आयु के हिसाब से, अपनी आवश्यकता के हिसाब से और फिर अपने लक्ष्य के हिसाब से अपने आहार को निर्धारित करिए और फिर उसमें परिवर्तन भी करिए, क्योंकि मतलब जितने आपकी ज़रूरत है शरीर की, वो सारा का सारा खाना एक ही दिन में आपको नहीं मिल जाता है। फिर हम पूरा वीक शेड्यूल बनाते हैं कि पूरे सप्ताह में कौन-कौन से खाने को हम शामिल करें, जिससे कि एक हफ्ते के अंदर हम अपना पूरा फूड कंटेंट ले पाएँ, जो हमारे शरीर की पूरी जो आवश्यकता है, रिक्वायरमेंट है, उसको पूरा करेगा। तो विवेक ही योग का प्रसाद है, और जब आपको विवेक की लाठी मिल जाती है तो आपको अंधेरे में भी रास्ता मिलता है। हरिओम।